पब्लिक डिमांड पर मैं फिर से एक बार NX200 camera के सेटिंग और उसके रिव्यू के बारे में अभी बताऊंगा आपको। तो चलिए हम बात कर लेते हैं। कैमरा हमारे नीचे रखा है, ये कैमरा का बैग है, आप देख लीजिए। सोनी NX200 जो इससे पहले मैंने दिखाया था कि ये कैमरे के साथ ये बैग आया था। और ऐसे इस कैमरे का यूज मेरे लिए बहुत कम है, मैं बहुत ज़्यादा इसका यूज नहीं कर पा रहा हूँ। ये कैमरा है इसके अंदर में, इसका पूरा सेटिंग अभी मैं आपको बताऊंगा। सबको देखिए, इसमें हमने कैमरा लेने के बाद जो चीज़ें चीज़ें ख़रीदा, ये बेल्ट ख़रीदा हूँ अलग से जो इस कैमरे के साथ नहीं आता। एक बैटरी है पीछे लगी हुई, ये, ये एन पी नौ सौ सत्तर बैटरी है। इसके साथ में छोटी बैटरी आती है जो एक डेढ़ घंटे बैकअप देती है, वो ये पाँच से सात घंटे बैकअप देती है। ओरिजिनल बैटरी हमने मुंबई में अभी गए थे इलेक्शन कवर करने, तो हमने ख़रीदा है। इस कैमरे के बारे में मैं बताऊं उससे पहले मैं बता देता हूं, अगर आप यूट्यूब पर वीडियो बनाते हैं, यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हैं, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं है। ऐसे में आपको डीएसएलआर कैमरा ख़रीदना चाहिए। लेकिन अगर आप रिपोर्टर हैं या फिर आप शादी का काम करते हैं, कोई फंक्शन शूट करते हैं, तो आप, तब आपके लिए यह कैमरा उपयोगी है। अगर आप रिपोर्टर हैं तो ऐसे में कि अगर मंच पर कोई प्रोग्राम हो रहा है तो आपको ज़्यादा जूम जाना पड़ता है, और वैसे समय में डीएसएलआर कैमरा आपके लिए उपयोगी नहीं होता है। आपको दो तीन माइक्स के इनपुट लगाने पड़ते हैं, जैसा कि इसमें दो एक्सएलआर केबल के थ्रू माइक लग जाता है, वो आप लगा सकते हैं। उसके बाद जो है इसमें इसका जो लेंस है वो उसके बजाबते बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, कैमरा ज़्यादा जूम हो सकता है। उसमें अलग-अलग लेंस का आप, आपको उपयोग करना होता है, लेकिन इसमें सब चीज़ इनबिल्ट है, उसके द्वारा काम हो जाएगा आपको। अब आप आते हैं इस कैमरे के सेटिंग पर। हम सेटिंग एक एक करके आपको बताएंगे। कैमरे में ये देखिए आगे ढक्कन लगा होता है, जो कि इसको हटा लेते हैं हम। और कैमरा को यहाँ से आपको बटन एक एक करके मैं बता रहा हूँ। यहाँ ये देखिए, ये ऑन ऑफ का बटन है, इसको आप यहाँ से ऑन करेंगे ये कैमरा ऑन हो जाएगा। देखिए ऑन हो गया कैमरा, ऑटो फोकस में नहीं है। अब ये फुल ऑटो में करेंगे तो देखिए यहाँ लाइट जल गया, ये फुल ऑटो। अगर आप कैमरे को के लिए पूरी तरह से नए हैं, आप उपयोग करना नहीं जानते, तो इस बटन को, यानी अगर ये लाइट जल रहा है इसको ऑन करके आप शूट करेंगे तो ये कैमरा खुद ब खुद लाइट के हिसाब से एडजस्ट होगा और अपने आप सारा फंक्शन करेगा। खुद वो फोकस होगा, खुद लाइट के हिसाब से एडजस्ट होगा। और जैसे जूम इन जूम आउट, यानी शादी में अगर आप काम करते हैं, जब क्लोजअप नहीं बनाते हैं, तब अगर आपको ऐसे शूट करना है तो आप इसको ऑटो मोड में ही मोस्टली यूज़ करें। इसके बाद जो ध्यान रखना है, इसमें जो सबसे अच्छा चीज़ दिया गया है, ये देखिए, एनडी फिल्टर है जो डे लाइट शूटिंग के लिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा बर्निंग लाइट है, ऐसे में आपको लाइट डिस्टर्ब करता है, तो इसके लिए ये देखिए एक दो तीन चार मिला है, जीरो है पहला और एक दो तीन मिला है, यानी जीरो पर अगर आप इसको रखेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। पहला पर रखेंगे तो थोड़ा ज़्यादा लाइट है तो आप वन पे रखिए, टू पे रखिए, थ्री पे रखिए, इसको आप लाइट के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके अलावा देखिए ये गेन के लिए अलग बटन है, इसमें वाइट बैलेंस को सेट करने के लिए अलग बटन है। वाइट बटन को, वाइट बैलेंस को अगर मैनुअल में करेंगे और यहाँ ये जो चूड़ी है इसको घुमाएंगे तो आपका वाइट बैलेंस खुद, वाइट बैलेंस को आपको कैमरा यानी कि वाइट कलर आप कैमरे को बताएंगे कि ये वाइट है, तो उसके हिसाब से जो कलर है वो खुद ब खुद कैमरा रीड करेगा। और ये NX200 जो कैमरा है वो फोर के शूट करता है और इसमें थोड़ा सा गामा फंक्शन ज़्यादा है, ये लाल लाइट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, इसलिए ये शादियों के लिए बहुत उपयोगी है। उसके बाद देखिए इसमें ऑडियो के लिए कई एक स्विच दिए हुए हैं, तो ये जो स्विच है वो कैसे कैसे काम करता है ये मैं बता रहा हूँ। जैसे कि अभी देखिए मैं बोल रहा हूँ तो ऑडियो नहीं आ रहा वहाँ, क्यों? क्योंकि ये ऑडियो अभी क्या है, एक्सटर्नल पर है, ई एक्स टी पर है, ठीक है। और अगर ई एन टी इंटरनल माइक पर अगर हम इसको अभी करेंगे, सबसे ऊपर होता है ये बीच वाला बटन, इसको अगर हम ऊपर करेंगे अभी देखिए ये ऑडियो आने लगेगा, हेलो हेलो हेलो, देखिए ऊपर में ऑडियो पैनल पे आपको ऑडियो दिख रहा होगा, मुझे दिख, मैं देख लेता हूँ, हेलो, ये देखिए पूरा फट रहा है आवाज़, ठीक है, क्योंकि ये फुल साउंड पे है अभी। अब आप देखेंगे, देखिए हेलो हेलो दिख रहा है ऑडियो पैनल। अभी ये चैनल वन के लिए किया हमने, चैनल टू को के लिए भी अगर मैं कर दूंगा तो ये देखिए चैनल टू में भी अब ऑडियो आपको दिखने लगा होगा, और ये भी अभी मैनुअल में है। इसके बाद इस कैमरे में एक और फंक्शन है, ये आप इसको मैनुअल में कर करके साउंड को एडजस्ट कर सकते हैं, कम और ज़्यादा, अगर कम आ रहा है ज़्यादा तो उसको बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको ऑटो मोड पे रखेंगे, ये वाली स्विच जो है, ये ये पहली स्विच इधर से, इसको अगर आप ऑटो में कर देंगे तो ये साउंड के हिसाब से खुद ब खुद कैमरा अपने आप को एडजस्ट करेगा। लेकिन अगर आप इसको मैनुअली चाहते हैं कि जो साउंड का आपको आ रहा है वो कम आ रहा है, तो आप इसको नीचे करके मैनुअल में करके इस बटन के ज़रिए आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। ये साउंड की सेटिंग है। अगर आपको एक्सटर्नल माइक लगाना है तो आप इसको एक्सटर्नल ऑप्शन में ले जाइए, सेकंड नंबर वाले स्विच को दोनों तरफ, और उसके बाद आपके पास जो माइक है वो लाइन माइक है, या वो बैटरी लगी हुई माइक है तो वो जो माइक है उस वो माइक के फंक्शन पर आप इसको ले जा करके छोड़ दीजिए, अपने आप ये एक्सटर्नल माइक आपको लेने लगेगा। इसके बाद देखिए ये वन टू थ्री ये अलग से वाइट सेट के लिए बटन दिया है, डिस्प्ले को सेट करने के लिए अलग से यहाँ बटन है, ठीक है। स्लॉट जो है यहाँ स्लॉट जो आप मेमोरी कार्ड लगाते हैं, देखिए दो मेमोरी कार्ड लगता है, यहाँ दोनों में मेमोरी कार्ड लगा होगा आपको, नहीं है, एक भी नहीं है इसमें मेमोरी कार्ड। मैं अभी देखिए इसमें होगा, लगा के मैं दिखाता हूँ आपको। ये मेमोरी कार्ड है, इस कैमरे के साथ में सिक्सटी फोर जी बी का मेमोरी कार्ड आता है फ्री। ये मेमोरी कार्ड आप इसमें देंगे ये लग जाएगा, और इसमें देंगे तो यहाँ से इसके स्लॉट को आप चेंज कर सकते हैं। ये हो गया। उसके बाद देखिए आयरीज के लिए अलग से बटन दिया है यहाँ, आयरीज को सेट करने के लिए, ये देख लीजिए आप, आयरीज को सेट करने के लिए अलग से बटन है, फोकस को सेट करने के लिए अलग से बटन है। फोकस को आप दबाएंगे और इस फोकस को यहाँ से आप मैनुअली घुमाएंगे तो कैमरा फोकस और डीफोकस होगा, ठीक है, ये है। उसके बाद जो है आयरीज को सेट करने के बाद अगर कम लो लाइट में आप शूट कर रहे हैं तो आयरीज के थ्रू आप लाइटिंग अपर्चर को खोल सकते हैं, जैसे कि डीएसएलआर कैमरे में खोलते हैं। इसके बाद देखिए ये हो गया, ये, ये जो है आपको आयरीज के लिए काम करेगा, ये आपको जूम इन और जूम आउट करने के लिए काम करेगा। जूम इन जूम आउट अगर आपको कैमरे को करना है तो तीन जगह से इस कैमरे में होगा। एक तो देखिए आप ये है, ये वाला पोर्शन, ये बीच वाली चूड़ी नहीं, ये, ये बीच वाली चूड़ी ये है, और दूसरा इस तरफ में ये देखिए ये बड़ी बटन है, ये आपको फास्टली ले जाएगा आगे। उसके बाद यहाँ देखिए, यहाँ, यहाँ पर एक बटन है, ये, ये भी आपको जूम इन जूम आउट कराएगा। ये तीन जगह से आप जा सकते हैं। उसके बाद रिकॉर्डिंग के लिए अलग-अलग तीन जगह बटन, दो जगह बटन दिए हैं। यहाँ अगर आप यहाँ से ऐसे ऑपरेट कर रहे हैं कैमरा को, ऐसे ऑपरेट कर रहे हैं तो यहाँ से आप रिकॉर्डिंग बटन दबा सकते हैं। लेकिन अगर आप इस कैमरे को ऐसे ऑपरेट करेंगे तो यहाँ पर रिकॉर्डिंग बटन है, इसको आप दबा सकते हैं। उस समय में ये जूम इन जूम आउट के लिए आप ये दो इस फिंगर को आप उपयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे उपयोग करते हैं तो एक ही अंगूठा से आप जूम इन जूम आउट कर पाएंगे, और यहाँ रिकॉर्डिंग बटन है उसके लिए। इसके अलावा इस, इसके थ्रू भी आप देखते हैं, व्यू फाइंडर के थ्रू भी देख सकते हैं। लेकिन व्यू फाइंडर तब वर्क करता है जब आप इसको बंद कर देंगे, तब आपका व्यू फाइंडर वर्क करेगा, ठीक है। ये है, ये नहीं कि आप अगर आप दूसरे तरफ भी घुमाएंगे तो व्यू फाइंडर वर्क करेगा, ऐसा नहीं है। ये सामने की तरफ ही ये बंद होगा तभी आपका इस, इस स्क्रीन में दिखना शुरू होगा। जैसे ये खुलेगा इस स्क्रीन में दिखना आपको बंद हो जाएगा। इसके बाद देखिए इसमें तीन माइक का ऑप्शन है। एक तो ये माइक है आपका जो इनबिल्ट है, इसके थ्रू ऑडियो लेगा ये, लेकिन ये भीड़ भाड़ वाले एरिया में डायरेक्शनल माइक नहीं है, ये पूरा एम्बियंस लेता है। इसमें अगर आपको डायरेक्शनल माइक यूज़ करना है तो यहाँ से लगा करके आप इस पर लगाएंगे तो कैमरा जिधर घुमा रहेगा उस तरफ का ऑडियो रिकॉर्ड करेगा। लेकिन अभी जो है इसमें डायरेक्शनल माइक नहीं है। इसके बाद जो है ना दो ऑडियो, दो माइक आप लगा सकते हैं इसमें, ये व्यवस्था है।
और इसके बाद आप पीछे अब आप, आप आइए, ये मेरा ये यहाँ का एक रबड़ है, वो उस दिन बैग में रखने में खुल गई के गिर गया। यहाँ आप हेडफोन लगा सकते हैं, ठीक है। और इसमें माइक का वो जो कवर लगता है वो यहाँ हेडफोन लगा सकते हैं कि ऑडियो कितना आ रहा आप सुन सकते हैं। इसके बाद देखिए इसमें एच डी एम आई आउट दिया है। और अगर ये चार्जर है, अगर आपको लगता है कि ये बैटरी भी बैकअप नहीं देगा, आपको ज़्यादा देर तक शूट करना है, तो आप यहाँ से केबल लगा करके डायरेक्ट आप इसको कैमरे को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप इस इसका फुटेज आप लैपटॉप में कॉपी करना करना चाहते हैं तो अभी जो मोबाइल का चार्जर आता है, ठीक है, वो चार्जर यहाँ का केबल लगा करके यूएसबी केबल के थ्रू लैपटॉप में लगाएंगे तो डायरेक्ट इसका फुटेज आपको लैपटॉप पे कॉपी हो जाएगा, आपको मेमोरी कार्ड नहीं लगाना होगा बार बार। उसके बाद देखिए इसमें वीडियो आउट के लिए ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ से आप जो है वीडियो आउट ले सकते हैं। वीडियो आउट दो जगह से ले सकते हैं, एक तो एच डी एम आई ले सकते हैं और इधर ये बी एन सी और ऑडियो केबल के थ्रू ले सकते हैं। ये सारे बटन्स हैं, ये फंक्शन है। इसके अलावा ये कैमरा जो है फोर के और इसमें शूट करता है। अब हम इसकी सेटिंग आपको बता देते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर अभी आप देख रहे हैं कि ये कैमरे का व्यू फाइंडर दिखाई दे रहा है। अब आप मेनू में जाएंगे, मेनू में जाने के बाद देखिए कई ऑप्शन है। कैमरा सेट, कैमरा सेट के बाद देखिए रिकॉर्डिंग एंड आउटपुट सेट, उसके बाद ऑडियो सेट, उसके बाद display set, T C and U B set and others. तो कैमरा सेट में अगर आप जाएंगे तो इसमें कैमरा के कई सारे जैसे लिमिट है, प्री प्री सेट है, उन सब चीज़ों को आप जूम है, इन सब चीज़ों को सेट कर सकते हैं। जैसे आप डिजिटल जूम में जाना चाहते हैं तो वो सब आप यहाँ से सेट कर पाएंगे। देखिए जैसे डिजिटल जूम हमने किया हुआ है तो ये सबको कर सकते हैं। उसके बाद आपको रिकॉर्डिंग, मेन जो इसका ऑप्शन है रिकॉर्डिंग सेट, वो मैं बता देता हूँ आपको। ये कैमरा तीन मोड में रिकॉर्ड करता है। सबसे नीचे A V C H D,
उसके बाद X A V C S H D और X A V C S four K.
ये कैमरा का जो मोड है, जैसे जैसे कि और सब कैमरा है जो NX 100 है वो सब यहाँ ख़त्म होता है, मोस्टली कुछ कैमरा यहाँ ख़त्म होते हैं। तो X A V C H D पर वो ख़त्म होता है कैमरा और यहाँ से ये शुरू करता है। मेन जो सबसे बड़ा चीज़ है आपका कि आने वाले समय में एच डी अगर मार्केट से आउट हो जाएगा तो फोर के बाज़ार में पूरी तरह से रहेगा। ऐसे में आपका कैमरा आपके लिए उस समय में भी उपयोगी होगा। ये कैमरा लेने का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है, ठीक है। तो आप इसको हम इस ऑप्शन में X A V A C S H D में शूट करते हैं। जब भी इसका हम मोड चेंज करेंगे, चेंज करने के बाद हम मुझे कैमरे को ऑफ करके हम ऑन करेंगे तब ये पूरी तरह से एग्जीक्यूट होगा। ये देखिए, अब हम फिर से ऑन करेंगे तब ये खुल के दिखने लगेगा।
अब ये देखिए, जैसे पहले मैंने बताया था कि ऑडियो पैनल को अगर हम बंद करते हैं, अगर इसको हम जैसे एक्सटर्नल माइक पर अभी करेंगे, देखिएगा ऑडियो बंद हो जाएगा। देखिए बंद हो गया, ये चैनल वन, चैनल टू बंद हो गया। अब अगर हम इसमें एक्सटर्नल माइक, अगर हम इसमें अभी एक्सटर्नल माइक लगाएंगे तब ये ऑडियो आने लगेगा। चलिए हम फिर से इंटरनल माइक पर इसको कर देते हैं, इंटर फिर से इंटरनल माइक पे इसको कर देते हैं। अभी देखिए ये ऑडियो बाहर दिखने लगा। बाकी जो इसमें फंक्शन है वो पूरी तरह से प्रोफेशनल कैमरामैन अगर आप हैं तभी आप इन चीज़ों को छेड़िए, नहीं तो मत छेड़िए। ये मैं आपको सलाह दे रहा हूँ, सलाह दूंगा, क्योंकि मैं भी कैमरामैन नहीं हूँ इसलिए मैं नहीं छेड़ता। मैं जितनी चीज़ें अभी आप इसमें देखा है वही चीज़ों को मैं छेड़ता हूँ कि इससे आपका काम चल जाएगा। बाकी चीज़ें अगर आपको सीखना है तो आपको प्रोफेशनली कैमरा का कोर्स कीजिए, तब आप चीज़ें सीख पाएंगे। इसके बाद देखिए रिकॉर्डिंग के लिए जैसे आप रिकॉर्ड में लाल बटन इसका दबाएंगे ये कैमरा रिकॉर्ड करने लगेगा। और रिकॉर्ड करने के बाद अगर आपको देखना है कि ये रिकॉर्ड कहाँ हुआ, तो जैसे इसको आप यहाँ से स्टॉप करेंगे और स्टॉप करने के बाद थंबनेल को पुश करेंगे तो जो देखिए एक फाइल वहाँ रिकॉर्ड हुआ तो वो फाइल वहाँ यहाँ दिख रहा है ये। अब इसको सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करने के बाद इसको प्ले यहाँ से दबाइए, वो फाइल वहाँ प्ले हो जाएगा।
कैमरा रिकॉर्ड करने और रिकॉर्ड करने के बाद अगर आपको देखना है ये रिकॉर्ड कहाँ हुआ, तो जैसे इसको आप यहाँ से स्टॉप करेंगे।
फिर दोबारा जैसे थंबनेल दबाएंगे ये कैमरा रुक जाएगा और कैमरे ऑप्शन में, कैमरा ऑप्शन में आ जाएगा। आपको मैंने प्ले करके भी दिखा दिया। यहाँ देखिए दो ए बी जो है स्लॉट है वो दिख रहा है और ये अभी ए स्लॉट में रिकॉर्ड कर रहा है, यहाँ पर स्लॉट ए दिखा रहा है। जो भी चीज़ें आप बाकी कैमरा में ऑटोमेटिक करते हैं, मतलब खुद ब खुद कैमरा ऑटो मोड में ऑपरेट करता है, उन चीज़ों को यहाँ आप खुद से मैनुअली कर पाएंगे। ये सबसे बड़ी खासियत है। इसके अलावा भी इस कैमरे से रिलेटेड यानी NX200 से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई सवाल रह गया है तो आप हमें फिर से कमेंट सेक्शन के ज़रिए भेजिए। जैसे कि अभी आपने सवाल भेजा था तो हमने ये वीडियो आपके लिए बनाया है। तो अगर आपके मन में फिर भी रह जाता है तो आप हमें बता सकते हैं। पीछे मैं दिखाना चाहूँगा, ये लाइट है, इसके लिए एक स्टैंड हमने ख़रीद रखा है और एक मोनोपॉड भी हमारे पास है, आप वो ख़रीद सकते हैं। साथ ही एक और लाइट है जो सामने जल रहा है और इसके अलावा दो और लाइट्स हैं। पीछे क्रोमा स्क्रीन लगा हुआ है हमारे रूम में। एक्चुअली घर नहीं है ये जो हम स्टूडियो बना पाएँ, भाड़े के घर में रहने पर ही एक मजबूरी होती है। अलग-अलग शहर में हम रहते हैं तो हमारे लिए एक लिमिटेशन होता है कि हम जितना लैंडलॉर्ड अलाउ करता है उतनी चीज़ों को लगा सकते हैं, तो इसलिए लाइट को फिक्स नहीं करा पाते हैं। स्टैंड के ज़रिए लाइट यूज़ करना होता है। चार पांच लाइट्स हैं, जब शूट करना होता है तो अलग-अलग जगह पर लगाते हैं, फिर उसको समेट के रख देते हैं। तो ये थोड़ा परेशानी रहता है। दो स्टैंड है अभी तो ये क्या, इस कैमरे के लिए हमने ये स्टैंड खरीदा है, इस कैमरे के लिए एक मोनोपॉड भी हमने खरीदा है। बाकी और भी बहुत सारे इक्विपमेंट हमारे पास, अगर अब उन सब चीज़ों के बारे में भी जानना है तो फिर किसी और वीडियो में मैं बताऊंगा कि मैं क्या-क्या चीज़ें यूज़ करता हूँ वीडियो बनाने के लिए।
फिलहाल ये छोटा सा कमरा, इसी में मेरा ऑफिस, इसी में मेरा स्टूडियो है। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। अगर NX200 के बारे में और कोई सवाल आपके मन में है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के ज़रिए हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आता है तो इसे जो लोग जानना चाहते हैं NX200 के बारे में उसे भेजिए भी, और चाहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।